हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Nadeem Haidar है और इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे the employees provident fund act 1952। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं employee provident fund appellate tribunal के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि ये एक तरह की ट्रिब्यूनल है जो कि स्पेशली किसके employee provident fund से रिलेटेड है। मतलब कि अगर employee provident fund से रिलेटेड किसी भी तरह का इश्यू आता है, किसी भी तरह का डिस्प्यूट आता है एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के बीच में, या किसी भी चीज को लेके आपका कोई किसी तरह का डिस्प्यूट आता है, तो जो एग्रीड पार्टी है, एग्रीड पार्टी वो आपका इस ट्रिब्यूनल में जा सकती है। ट्रिब्यूनल के बारे में आपका सेक्शन 7D में दिया हुआ है। एक्ट के अंदर यही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि वो आपका जो employee provident fund appellate tribunal है, जो ट्रिब्यूनल है वो आपका बना सकती है। किसी भी तरह के डिस्प्यूट अगर अराइज होता है तो उस ट्रिब्यूनल के पास ये पावर है कि वो उससे रिलेटेड जो है आपका जो भी डिसीजन लेना चाहे, जो भी जजमेंट चाहे देना चाहे दे सकती हैं। तो जो भी पावर इस एक्ट के अंदर ट्रिब्यूनल को प्रोवाइड की गई है वो सारी पावर उसको मिलती है। जो भी उसके जुरिस्डिक्शन से रिलेटेड है या एक्सरसाइज से रिलेटेड, वो सारी पावर ट्रिब्यूनल के पास होती है। सेक्शन 7E में जो है उसके टर्म के बारे में बात की गई है कि जो ट्रिब्यूनल के अंदर प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो अपॉइंट किया जाएगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा, और वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो है उसकी जो टर्म होगी, मतलब कि ऑफिस संभालने की, वो 5 साल होगी या फिर मैक्सिमम उसकी 65 एज, मतलब जो भी दोनों में से जल्दी आ जाता है, या तो वो 65 साल का हो जाए या फिर 5 साल जो भी पहले आ जाए तो तब वो आपका रिटायर्ड होगा। तो अगर प्रिसाइडिंग ऑफिसर की क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर का जो क्वालिफिकेशन होगा वो हाई कोर्ट का जज होगा या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जज होगा। सेक्शन 7I जो है अपील ऑफ ट्रिब्यूनल की बताता है, मतलब कि अगर कोई पर्सन सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अगर कोई भी नोटिफिकेशन दिया गया है, कोई भी ऑर्डर पास किया गया है, तो अगर उसके अगेंस्ट जो है कोई पर्सन जाना चाहे, उसके अगेंस्ट जो है कोई पर्सन अपील करना चाहे जो एग्रीव्ड पर्सन है, तो वो ट्रिब्यूनल में जाके अपील कर सकता है। अब बात करते हैं विड्रॉवल के बारे में। जो एम्प्लॉय है वो अपना अमाउंट जो है employee provident fund का अमाउंट है वो फुली भी निकाल सकता है, पूरा भी निकाल सकता है, या पार्शियली आधा भी निकाल सकता है, थोड़ा थोड़ा करके भी निकाल सकता है। फुल अमाउंट वो किस केस में निकाल सकता है, अगर उसका रिटायरमेंट हो जाता है या उसकी डेथ हो जाती है तो उसके जो LR होंगे वो निकाल सकते हैं, या फिर टोटल परमानेंट डिसेबलमेंट हो जाता है उस केस में भी वो पूरा अमाउंट निकाल सकता है। या फिर और भी दूसरी कंडीशन है, जैसे वो फिजिकली या मेंटली डिसेबल हो जाए, मतलब कि काम करने में अब सक्षम ना रहे, इंसेन हो जाए या साउंड माइंड मतलब अनसाउंड माइंड हो जाए, तो उस केस में भी वो पूरा पैसा निकाल सकते हैं। या उसको कोई कोढ़ की बीमारी हो जाए, लेप्रोसी आपका ये, या फिर टीबी हो जाए उस टाइम में, या उसको जॉब से निकाल दिया जाए उस केस में भी, या फिर वो इंडिया छोड़ के जा रहा है उस केस में भी आपका जो है मतलब कि वो निकाल सकता है अपना पूरा अमाउंट।
पार्शियली किसमें निकालेगा? पार्शियली वो निकाल सकता है अगर वो कोऑपरेटिव सोसाइटी के जो शेयर है वो परचेज कर रहा है तो निकाल सकता है वो, या LIC का प्रीमियम आपका उसको पे करना है तो आपका वो निकाल सकता है पार्शियली अमाउंट, या शादी करानी है घर में किसी की तो अपने सन की या डॉटर की, तो उस केस में भी वो पार्शियली अमाउंट निकाल सकता है। या कोई बीमार हो जाता है उसके घर में या खुद बीमार हो जाता है उसके में उस टाइम पर भी वो पार्शियली अमाउंट निकाल सकता है। या फिर अगर वो ड्वेलिंग हाउस परचेज करता है, मतलब कि रहने के लिए अपना कोई घर परचेज करता है या कोई भी कंस्ट्रक्शन करवा रहा है अपने घर में, तो उस टाइम पे भी वो पार्शियली अमाउंट निकाल सकता है। अब बात करते हैं सेक्शन 14 की। सेक्शन 14 आपका पेनल्टीज से रिलेटेड बात करता है कि एम्प्लॉयर को किस केस में पेनल्टीज पे करनी पड़ सकती हैं। तो पेनल्टी में है कि अगर किसी तरह का वो फॉल्स स्टेटमेंट देता है या फॉल्स रिप्रेजेंटेशन आपका करता है जो एम्प्लॉयर है उसके कंट्रीब्यूशन से रिलेटेड, तो उसको जो पनिशमेंट मिल सकती है वो 1 साल तक मिल सकती है, अप टू 1 ईयर इम्प्रिजनमेंट मिल सकती है, जेल हो सकती है, या फिर उसको 5,000 रुपये जो है फाइन हो सकते हैं, या फिर दोनों हो सकते हैं। दूसरा है कि अगर एम्प्लॉयर आपका जो एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज है या इंस्पेक्शन चार्ज है, इंस्पेक्शन चार्ज आपको मैं बताता चलूँ कि मैंने आपको बताया था कि एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज क्या होता है। एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज जो पे किया जाता है, तो जो भी इंडस्ट्रीज आपका employee provident fund act के अंदर आती हैं, तो वो जो या जो ये अप्लाई होता है जिन पे employee provident fund, तो वो आपका एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज देती हैं। और एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज मैंने आपको बताया था 0.5% एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज दिया जाता है उस एस्टेब्लिशमेंट के द्वारा, एम्प्लॉयर के द्वारा। पर मैंने आपको बताया था कि डेफिनेशन में फर्स्ट वीडियो में कि एग्जेम्प्ट एस्टेब्लिशमेंट होती है, कुछ एस्टेब्लिशमेंट ऐसी होती है, इंडस्ट्री ऐसी होती है जिन पे employee provident fund act नहीं लगता, तो वो एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज नहीं पे करेंगी क्योंकि उन पर ये एक्ट अप्लाई नहीं हो रहा है। पर फिर भी उनको इंस्पेक्टिंग चार्ज देना पड़ेगा, मतलब कि उनको एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज नहीं देना पड़ेगा। एग्जेम्प्ट एस्टेब्लिशमेंट जो है उनको इंस्पेक्टिंग चार्ज देना पड़ेगा जो कि 0.18% है और 5 रुपीज। तो अगर एम्प्लॉयर जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज या इंस्पेक्टिंग चार्ज जो है देने में असमर्थ हो जाते हैं, डिफॉल्ट कर देते हैं, तो उस केस में जो पनिशमेंट है एम्प्लॉयर की वो अप टू वो 3 ईयर है इम्प्रिजनमेंट है और 5000 रुपीज तक का फाइन हो सकता है। इसमें जो है 6 मंथ से लेके 3 ईयर तक की इम्प्रिजनमेंट हो सकती है और या 5000 रुपीज मतलब तक का जो है फाइन दे सकते हैं, देना पड़ सकता है। तीसरा है आपका अगर जो एम्प्लॉयर है वो जो उसका कंट्रीब्यूशन है, जो कंट्रीब्यूशन देना है उसको एम्प्लॉय के लिए, एम्प्लॉय के प्रोविडेंट फंड अकाउंट में, अगर वो उसको देने में सक्षम हो जाता है या उसको नहीं देता है और डिफॉल्ट कर देता है पेमेंट ऑफ कंट्रीब्यूशन का, तो उस केस में उसको 1 साल से लेकर 3 साल तक की सजा हो सकती है या फिर 10 साल तक के लिए, सॉरी 10,000 रुपए का उसको फाइन हो सकता है।
इससे पहले हमने पढ़ा था फॉल्स रिप्रेजेंटेशन और स्टेटमेंट से रिलेटेड कि अगर वो गलत बोलता है, फॉल्स रिप्रेजेंटेशन देता है या गलत स्टेटमेंट देता है उससे कंट्रीब्यूशन से रिलेटेड, पेमेंट ऑफ कंट्रीब्यूशन से रिलेटेड, तो उस केस में उसको 1 साल तक की सजा हो सकती है या फिर 5,000 रुपए या फिर दोनों। अब लास्ट की हम बात करते हैं, अगर कोर्ट के द्वारा, ट्रिब्यूनल के द्वारा कोई भी और कोर्ट के द्वारा कोई ऑर्डर दिया गया है और उस ऑर्डर को पूरा करने में फेल हो जाता है एम्प्लॉयर, तो उस केस में उसको 100 रुपीज पर डे फाइन देना होगा। जितना उस ऑर्डर में डिले होगी पूरा करने के लिए, ओबे करने के लिए, उसे पूरा कंप्लीट करने के लिए, उतने तक उसको फाइन लगता रहेगा पर डे 100 रुपीज तक का। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Nadeem Haidar है और इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे।